कि पिछले चौबीस घंटों में भरतपुर, दौसा जिलों में कहीं कहीं भारी बारिश रिपोर्ट हुई है। सबसे ज़्यादा बारिश बांदीकुई दौसा में इक्यानवे एम एम, इसके अलावा भुसावल में भी इक्यानवे एम एम यानी भारी बारिश रिपोर्ट हुई है। इसके अलावा यदि देखें तो पिछले एक सप्ताह से लगातार monsoon Rajasthan के कई इलाकों में सक्रिय है और इस सीजन में अब तक यदि पूरे प्रदेश में बारिश की बात करें तो सामान्य से पंद्रह प्रतिशत ज़्यादा बारिश रिपोर्ट हो चुकी है। पूर्वी Rajasthan में सामान्य से देखें तो सत्ताईस प्रतिशत ज़्यादा है, वहीं पश्चिमी Rajasthan में सामान्य से तीन परसेंट कम है। जिलावार यदि देखें तो आ, सबसे कम बारिश जालौर और सिरोही डिस्ट्रिक्ट में रिपोर्ट हुई है, यानी दक्षिणी Rajasthan में सामान्य से कम बरसात जो है वो रिपोर्ट हुई है। सबसे कम जालौर में सामान्य से साठ प्रतिशत नीचे है। इसके अलावा सिरोही में देखें तो सामान्य से अड़तीस प्रतिशत बारिश नीचे दर्ज हुई है। इसके अलावा जैसलमेर, बाड़मेर और बांसवाड़ा जिलों में भी सामान्य से यानी बीस प्रतिशत से नीचे बारिश जो है वो रिपोर्ट हुई है। तो कुल मिलाकर इस सीजन में अब तक पूरे प्रदेश में सत्तानवे एम एम बारिश रिपोर्ट हुई है, जो कि सामान्य से पंद्रह प्रतिशत अधिक है। अब बात करें यदि आगामी दिनों में बारिश की तो अगले दो तीन दिन Rajasthan के कुछ भागों में मेघ गर्जन और बारिश का दौर जो है वो जारी रहेगा। अगले अड़तालीस घंटों में खासकर दक्षिणी Rajasthan के इलाकों में बारिश की गतिविधियां खासकर देखने को मिलेगी। उदयपुर संभाग, इसके अलावा जोधपुर संभाग के भी कई इलाकों में अगले अड़तालीस घंटों में मध्यम से कहीं कहीं तेज दर्जे की बारिश हो सकती है। शेष इलाकों में भी हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश की गतिविधियां जारी रहेंगी। इसके बाद यदि देखें तो दस ग्यारह जुलाई से एक बार बारिश की गतिविधियों में कमी होने की संभावना है। जो monsoon ट्रफ लाइन है इसके नॉर्थ डायरेक्शन में यानी हिमालय की तरफ शिफ्ट होने से Rajasthan के ज़्यादातर इलाकों में वेस्टर्ली विंड्स का इम्पैक्ट होगा। तो दो तीन दिन बाद हम कह सकते हैं कि बारिश की गतिविधियों में कमी होगी। हालांकि पूर्वी Rajasthan के कुछ भागों में ज़रूर बारिश के दौर देखे जा सकते हैं, लेकिन भारी बारिश की गतिविधियों में कमी आने की संभावना है। इसके बाद देखेंगे तो सोलह सत्रह जुलाई से वापस से monsoon रिकवर होने की संभावना रहेगी।